दोस्तों, STUDY91 के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आप सभी के समक्ष समीक्षा अधिकारी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए अगले लेक्चर को लेकर हाजिर हूं। दोस्तों, आज हमारा सातवां लेक्चर है, ठीक है। इसके पहले छह लेक्चर आपको दिया गया है और आज का जो हमारा टॉपिक है दोस्तों, प्री के साथ साथ मेंस के सवाल भी कवर करने वाले हैं, जिसमें हम चर्चा करेंगे 2021 के प्री मेंस के सवालों को और 2017 के प्री मेंस के सवालों को। एक बात कहना चाहूंगा, बुरा मत मानिएगा, आप अपने आप को धोखा मत दीजिए, चाहे जीवन में जो कर लीजिए लेकिन अपने आप को धोखा न दीजिए। सर, आपकी ये कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब यह है कि आंख मूंद कर समीक्षा अधिकारी की तैयारी न कीजिए। आप हमेशा मेरे पास कई सारे बच्चे फोन करते हैं, कहते हैं सर सही रणनीति क्या है, ठीक है, कैसे तैयारी किया जाए। तो मैं कुछ चीजें दो तीन लाइन बताऊंगा और आप ना विद्यार्थी हो तो खुद मेरी बातों पर एक मिनट खाली सोचिएगा, आपको लगेगा नितिन सर जो कर रहे हैं बिल्कुल सही कर रहे हैं। मैं कहता हूं समीक्षा अधिकारी की तैयारी हो या किसी भी परीक्षा की तैयारी हो, हमारा पहला काम है कि हम प्रीवियस ईयर पेपर के सवालों को देख लें। उससे हमें यह पता चल जाएगा कि सवाल के पूछने का लेवल क्या है, किस तरह के पैटर्न के सवाल आपसे परीक्षा में पूछे जाते हैं, किस स्तर के सवाल पूछे जाते हैं, आसान होता है कि मॉडरेट होता है कि हार्ड लेवल होता है, या फिर ऐसे सवाल होते हैं जो किताब में मिलते ही नहीं हैं, वो आपको पता चल पाएगा। पहली बात। दूसरी बात कि हमारे परीक्षा के सिलेबस में कितने विषय से सवाल आते हैं। कई सारे एग्जाम होते हैं जिसमें एग्रीकल्चर के सवाल नहीं आते, लेकिन आपकी परीक्षा में तो खूब पूछे जाते हैं। तो एग्रीकल्चर के सवाल आते हैं तो सर उसे भी पढ़ना पड़ेगा, पर्यावरण का सवाल आता है उसे भी देखना पड़ेगा, साइंस एंड टेक के सवाल आते हैं उसे भी देखना पड़ेगा, इकोनॉमिक्स का सवाल आता है उसे भी देखना पड़ेगा, यूपी स्पेशल का सवाल आता है उसे भी देखना पड़ेगा। दोस्तों क्या मैं गलत कर रहा हूं? यानी प्रीवियस ईयर पेपर के बिना समीक्षा अधिकारी की परीक्षा देना मूर्खता की बात है मेरे हिसाब से, अगर आपने मन से नहीं पढ़ा तब। किताब हजारों मार्केट में, आप कहीं से कोई भी किताब लेके पढ़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन STUDY91 की ये जो किताब है दोस्तों, ये किताब आप क्यों खरीदे, एक प्रॉपर रीजन होना चाहिए, एक प्रॉपर वजह होना चाहिए कि हाँ सर बहुत इंपॉर्टेंट चीज आप बता रहे हैं। तो आइए हम बातचीत करते हैं, दिखा देते हैं, ठीक है। बहुत सारे कोर्स हैं हमारे, कोर्स के बारे में आप बाद में जान लीजिएगा। देखिए सवाल क्या है, मैं एक आपको एग्जाम्पल दे रहा हूं कि मान लीजिए ये सवाल प्री परीक्षा, प्री नहीं मेंस परीक्षा 2017 में पूछा गया सवाल है, एंशिएंट हिस्ट्री से आया हुआ सवाल है, प्राचीन इतिहास से सवाल। ऐसा कूट का सवाल दिया था, आपको मैचिंग कराना है कि भाई किस स्थान की खोज किसने किया है। अब इसमें से हड़प्पा के बारे में तो सब जानते हैं, मोहनजोदड़ो जानते हैं लोगों ने, और अलग अलग पढ़ लिया, जैसे कालीबंगा पढ़ लिया, लोथल पढ़ लिया, क्या नहीं पढ़ा, हस्तिनापुर नहीं पढ़ा, क्या नहीं पढ़ा, तक्षशिला नहीं पढ़ा, क्या नहीं पढ़ा, कौशाम्बी नहीं पढ़ा। जो नहीं पढ़ा वही आ गया, जो आ गया सो आ गया। अब मैंने इस किताब में क्या किया कि इस क्वेश्चन को डिस्क्राइब किया। जैसे ये मान लीजिए एक डिस्क्रिप्शन का तरीका हो गया, एक आगे के क्वेश्चन में दिखा देता हूं। मान लीजिए अगला सवाल मिडावल हिस्ट्री से आया, ये एक अच्छा सा सवाल दे दिया कि बताओ कि किस सुल्तान के शासनकाल में शाही महलों में हिंदी देवी देवता की पूजा होती थी, ये चार ऑप्शन दे दिया। अब आज ये सवाल दिया, कल पूछ सकता था गुलाम वंश के संस्थापक, जो ऑप्शन इसमें दोस्तों उस ऑप्शन को मैं डिस्क्राइब कर रहा हूं कि गुलाम वंश के संस्थापक के बारे में पूछ सकता था, या फिर टोपी सिलकर जीवन निर्वाह करने वाले सुल्तान के बारे में पूछ सकता है, या अलाउद्दीन मसूद शाह के शासनकाल में किसकी जानकारी मिलती है, इस तरह के सवाल बन सकते हैं। तो क्या है ना, सवाल से सवाल बनाना सीखिए। और मेरी इस क्लास में दोस्तों यही आपको मैं सिखाऊंगा कि कैसे सवाल से सवाल बनाएंगे और हर एक विषय से कैसे सवाल आता है वो जरा आप देखिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं, पढ़ना शुरू करते हैं। जैसे यहां सूची दे दिया कि हड़प्पा की खोज दोस्तों किसने किया है, तो हड़प्पा की खोज किया दोस्तों दयाराम साहनी ने। किसने किया दोस्तों? दयाराम साहनी ने। हस्तिनापुर की खोज दोस्तों किसने किया है? हस्तिनापुर की खोज बीबी लाल ने किया है, ठीक है। हस्तिनापुर की बीबी द्रौपदी, ठीक है। बीबी का मतलब क्या, कैसे याद करेंगे देखिए, ठीक है। बीबी मतलब पत्नी, पत्नी मतलब द्रौपदी, और द्रौपदी की वजह से पूरा हस्तिनापुर के बारे में जाना जाता है, क्योंकि महाभारत का युद्ध जो लड़ा गया, ठीक है, वो एक महिला के चरित्र पर दाग उठाने के कारण ये जो किया गया, उसके वजह से पा, पांडवों ने क्या कर दिया, कौरवों का विनाश किया। पूरा पढ़ेंगे हिस्ट्री तो मजा आएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों तक्षशिला, तक्षशिला की दोस्तों किसने किया था, तो जॉन मार्शल ने किया तक्षशिला की खोज। और कौशाम्बी की खोज किसने किया है, तो एन जी मजुमदार ने दिया। जो बच्चे बता देंगे वही बच्चे तो कूट कर हल कर पाएंगे। आइए देखिए हड़प्पा की खोज दोस्तों आ, कई किताबों में 1923 दिया, कहीं 24 दिया, कहीं 25 दिया, मैंने सारा लिख दिया। तो हड़प्पा की खोज किसने किया है, याद रखेंगे दयाराम साहनी ने किया। किसने किया है? दयाराम साहनी ने किया है। इसी तरह से दोस्तों हस्तिनापुर की खोज किसने किया है, तो याद रखेंगे बी बी लाल के द्वारा हस्तिनापुर की खोज की गई है। कब किया गया दोस्तों? 1950 से बावन के दौरान। तक्षशिला की खोज किसने किया दोस्तों, तो तक्षशिला की खोज जॉन मार्शल ने किया है। किसने किया है? 1913 से 34 के दौरान, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, आगे लिख रहा है कौशाम्बी की खोज दोस्तों किसने किया है, तो कौशाम्बी की खोज एन जी मजुमदार जी ने किया है, ठीक है, एन जी मजुमदार जी ने किया है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप याद रखेंगे, ठीक है। एन जी मजुमदार ने किया है कौशाम्बी की खोज, ठीक है। इस तरह के डिफिकल्ट लेवल के सवाल आपकी परीक्षा में पूछे जा रहे हैं। इसे आप मॉडरेट भी नहीं कर सकते हैं, इसे आप डिफिकल्ट कहिए, क्योंकि वे सवाल जिस पर आपकी नजर नहीं बन पाती वो डिफिकल्ट ही है, ठीक है। अगला सवाल आया दोस्तों प्री परीक्षा 2021 में मिडावल हिस्ट्री से पूछा गया सवाल है कि दिल्ली सल्तनत के दिल्ली सल्तनत पे कुल कितने राजवंश चले दोस्तों, तो याद रखिएगा कुल पांच राजवंश चले। कितने राजवंश चले हैं? कुल पांच राजवंश चले हैं, जिसमें नाम आता है गुलाम वंश का, खिलजी वंश का, तुगलक वंश का, सैयद वंश का और लोधी वंश का, ठीक है। 1206 ईस्वी में मुहम्मद गौरी के मृत्यु के बाद इसकी स्थापना, गुलाम वंश की स्थापना मुहम्मद गौरी के एक गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था, जिसे दोस्तों 1206 ईस्वी में किया था, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। इसी का दामाद था दोस्तों इल्तुतमिश, जिसे गुलामों का गुलाम भी कहा जाता है। खैर आगे आइए, करा किस सुल्तान के शासनकाल में शाही महलों में हिंदू देवी देवताओं की पूजा होती थी? लिख रहा कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी के यहाँ, या फिर नासिरुद्दीन महमूद के यहाँ, या नासिरुद्दीन खुसरो शाह के यहाँ, या फिर अलाउद्दीन मसूद शाह के यहाँ, ठीक है। सर ये जितने भी नाम दे रहा है ना, ये अपने आप में नाम बड़ा डिफिकल्ट दे रहा है, कुछ याद ही नहीं आ रहा कि क्या जवाब देना चाहिए। तो जवाब इसका होगा दोस्तों नासिरुद्दीन खुसरो शाह। जी हाँ दोस्तों, इसके यहाँ पर देवी देवताओं की पूजा होती थी, ये आप याद रखेंगे। आगे देखिए दोस्तों, लिख रहा है गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? तो याद रखेगा दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक था। कौन था दोस्तों? कुतुबुद्दीन, कुतुबुद्दीन ऐबक, ये गुलाम वंश का संस्थापक था। 1206 ईस्वी में दोस्तों इसने गुलाम वंश की स्थापना की थी, ठीक है। ये गुलाम वंश कितने सालों तक चला दोस्तों? तो याद रखेंगे 1206 से लेके 1290 ईस्वी तक दोस्तों ये गुलाम वंश चला है, ठीक है। आगे लिख रहा है टोपी सिलकर जीवन निर्वाह करने वाला सुल्तान कौन था दोस्तों? तो उसका नाम था नासिरुद्दीन महमूद। क्या नाम था? यहाँ जो ऑप्शन में दे रहा दोस्तों नासिरुद्दीन महमूद, ये टोपी सिलकर जीवन निर्वाह करता था। करा अलाउद्दीन मसूद शाह के शासनकाल की जानकारी दोस्तों किसकी मिलती है? तो एक पुस्तक है जिसका नाम है तबकात ए नासरी। क्या नाम है दोस्तों? तबकात, तबकात ए नासिरी, ठीक है। ये आप याद रखेंगे, इस किताब से अलाउद्दीन मसूद शाह के विषय में जानकारी मिलती है, ये सवाल भी याद रखेगा। और जो तीसरा पॉइंट था वो आप यहां से कनेक्ट कर लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी तरह से एक सवाल मॉडर्न हिस्ट्री से, कौन से विदेशी यात्री किस देश से आए और भारत में किस राजा के यहां उन्होंने अपना समय बिताया, यह सवाल एक आता है, याद रखेंगे। प्री 2021 का सवाल है। लिख रहा निम्नलिखित में से कौन भारत आने वाला पुर्तगाली देश का यात्री नहीं था? पुर्तगाल एक देश है दोस्तों, तो पुर्तगाली यात्री नहीं था, ये आपको बताना है। लिख रहा है कि Duarte Barbosa, Domingo Paes, Peter Mundy और फर्नाओ नूनीज। अब यहां से एक सवाल दे रहा है, ठीक है। जैसे पूछ दिया दोस्तों पीटर मुंडी, पीटर मुंडी दोस्तों यात्री था, ये किस देश का यात्री था? तो पीटर मुंडी दोस्तों इंग्लैंड का यात्री था, इसीलिए आप इसको सही कर लीजिएगा, ठीक है। ये कहां का था दोस्तों? यह इंग्लैंड का यात्री था। किसके राज दरबार में आया था? तो शाहजहां के राज दरबार में आया था, ठीक है, इसको भी याद रखेंगे। तो ये कहां का रहने वाला था दोस्तों? यह इंग्लैंड का निवासी था, पहली बात। दूसरी बात, ये पीटर मुंडी भारत आया था किसके शासनकाल में? तो याद रखेंगे शाहजहां के शासनकाल में, ठीक है। शाहजहां के शासनकाल में, शासनकाल में ये पीटर मुंडी आया था, इसको भी याद रखेगा। अगर मैं इंग्लैंड की बात करूं दोस्तों तो याद रखेंगे इंग्लैंड से आने वाला दोस्तों एक व्यक्ति था जो जहां जहांगीर के शासनकाल में आया था। बताइए कौन था दोस्तों? तो एक हम लोग पढ़ते हैं हेक्टर मुनरो के बारे में। किसके बारे में पढ़ते हैं? हेक्टर मुनरो के बारे ना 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 ना, ठीक है, हेक्टर मुनरो गलत याद आ रहा है, ठीक है। हेक्टर मुनरो का नाम कौन कहां से जुड़ता है दोस्तों? तो हेक्टर मुनरो जो था, ठीक है, ये आपको याद होगा जब आपने बक्सर के युद्ध पढ़ा होगा तो उस समय दोस्तों हेक्टर मुनरो के बारे में पढ़ा होगा ना, हेक्टर मुनरो। यहां देखिए जहांगीर के समय में दोस्तों कौन सा यात्री आया था, ठीक है, यहां से दिमाग से मेरे स्किप करा, बड़ा इंपॉर्टेंट दोस्तों, सोलह सौ आठ, सोलह सौ आठ ईस्वी में क्या नाम था उसका भाई, अरे जिसको इंग्लिश खां की उपाधि दिया गया था, हम्म, एक सेकेंड, इंग्लिश खां की उपाधि किसे दिया गया था? विलियम हॉकिंस को। किसे दिया गया था दोस्तों? विलियम हॉकिंस। टॉमस रो और विलियम हॉकिंस, ये दो लोग हैं, ठीक है। विलियम हॉकिंस भी इसी के यहाँ आया था, विलियम हॉकिंस भी आया था, और जहांगीर के दरबार में ही टॉमस रो आया था। कौन आया था दोस्तों? टॉमस रो आया था। होता है, देखिए मैं चाहता था इस क्लास को बंद करके एक नई क्लास बना लेता, लेकिन मैं कह रहा हूं जरूरत क्या है, इतना दिखावा करने की जरूरत क्या है भाई। मैं भी एक इंसान हूं, सोचता हूं, समझता हूं, दिमाग लगाता हूं, तब उत्तर देता हूं। नकल थोड़े मारना है, हाँ? नकल मार के कोई पढ़ा पाएगा जीवन में? वो भी आप लोगों को संभव है। देखिए समीक्षा अधिकारी का एग्जाम है तो बड़ा डीप से जाकर प्रश्न पूछता है, इसलिए बड़े डीप से जाकर हमें जवाब भी देना पड़ता है, ठीक है। और सारा इसी दिमाग में नाम है, ठीक है, तो याद रखेंगे। लिख रहा नूनीज जो नाम दे रहा दोस्तों, ये पुर्तगाली यात्री था, लेकिन ये किसके राज दरबार में आया था? तो नूनीज आया था अच्युत देव राय के यहाँ पर। किसके यहाँ पर आया था दोस्तों? अच्युत, अच्युत देव राय के यहाँ पर आया था। अच्युत देव राय कौन थे दोस्तों? तो ये विजयनगर के शासक थे। कौन थे दोस्तों? ये विजयनगर के शासक थे और यह कृष्णदेव राय के अनुज थे। क्या थे दोस्तों? यह राजा कृष्णदेव राय के क्या थे दोस्तों? अनुज थे, मतलब भाई थे, ये भी याद रखेगा। राजा कृष्णदेव राय इतने शक्तिशाली शासक थे कि बाबर ने अपनी पुस्तक बाबरनामा में उनका उल्लेख किया है। तो ये भी सवाल आता है कि बताइए बाबरनामा में बाबर ने किस दक्षिण राजवंशी राजा के बारे में उल्लेख किया है? तो जवाब क्या होगा? विजयनगर के शासक कृष्णदेव राय के बारे में, ठीक है। खैर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। बारबोसा जो पुर्तगाली यात्री था, ये कब भारत आया था दोस्तों? तो ये भारत आया था विजयनगर साम्राज्य की यात्रा करने, ठीक है। किसकी यात्रा करने? विजयनगर की यात्रा करने आया था और ये सीधा कृष्णदेव राय के यहाँ आया था। कहाँ आया था दोस्तों? यह कृष्णदेव राय के यहाँ आया था, इसको भी याद रखेगा, ठीक है। ये डोमिंगो पायस, ये दोनों याद रखेगा दोस्तों, ये कृष्णदेव राय के यहाँ आए थे, ठीक है। कृष्णदेव राय के यहाँ आए थे और ये दोनों कहाँ के शासक थे? ये दोनों पुर्तगाली यात्री थे। बाकी फर्नाओ नूनीज ये भी पुर्तगाली यात्री था और ये अच्युत देव राय के यहाँ आया था, बाद में आया था, ठीक है। इस पॉइंट को आप याद रखेंगे। कुल मिला जुला के इतना इंपॉर्टेंट सवाल आपसे पूछा जाता है। अगला चैप्टर है दोस्तों, अगला चैप्टर का अगला विषय है भारत का भूगोल, इंडियन ज्योग्राफी। दोस्तों हम लोग करते क्या है ना, डेली एक प्रश्न हर विषय से कवर करते हैं। इससे क्या होता है कि हर एक विषय पर आपकी नजर बनी रहती, पकड़ बनी रहती, ठीक है। इस तरह की क्लास कोई देता नहीं आपको। आइए देखते हैं ये सवाल देखिए, मेंस परीक्षा 2021 में पूछा गया सवाल है।
लिख रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रामसर आर्द्र भूमि स्थल भारत के किसी राज्य में स्थित है? ठीक है, क्या लिख दिया दोस्तों, भारत के किसी राज्य में, ठीक है, किसी राज्य में स्थित है। अगर हम यहां बात करें होकेरा आर्द्र भूमि का, या फिर पॉइंट कैलीमेरे वन्यजीव और पक्षी अभ्यारण्य का, या सोमिरीरी झील का, मुझे लगता है कोई किसी को याद नहीं है, सिर्फ वूलर झील याद है कि सर वूलर झील हमने पढ़ा था कश्मीर में है। लेकिन एक बात बताओ, कश्मीर तो भाई यूनियन टेरिटरी है, कश्मीर क्या है, यूनियन टेरिटरी है, मतलब ये जवाब नहीं हो सकता क्योंकि मामला राज्य का है। सोमोरीरी झील दोस्तों ये कहां पर है, याद रखेगा ये लद्दाख में स्थित है। कहां स्थित है, यह लद्दाख में स्थित है। और लद्दाख भी क्या है दोस्तों, यह भी एक यूनियन टेरिटरी है, मतलब यह भी जवाब नहीं हो सकता। पॉइंट कैलीमेरे वन्यजीव और पक्षी अभ्यारण्य दोस्तों ये आपके तमिलनाडु में स्थित है। कहां पर स्थित है, तमिलनाडु में। और तमिलनाडु क्या दोस्तों, राज्य है। इसका मतलब इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, राज्य हो जाएगा। ये होकेरा आर्द्र भूमि भी कहां दोस्तों, ये अभी उत्तर में जम्मू कश्मीर में पड़ता है होकेरा आर्द्र भूमि, इसलिए दोस्तों ये भी याद रखेगा। होकेरा का लोकेशन क्या दोस्तों, श्रीनगर, ठीक है, श्रीनगर, वुलर झील भी वहीं पर है, ठीक है, तो श्रीनगर जम्मू कश्मीर आप याद रखेंगे, ठीक है। जे एंड के लिख दे रहा हूं शॉर्टकट में, ठीक है, समझ जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा। चलिए लिख रहा पॉइंट कैलेमेरे वन्य जीव पक्षी अभ्यारण्य कहां पर दोस्तों, तो याद रखिएगा ये तमिलनाडु में स्थित है, ये आप याद रखेंगे। आपसे सवाल क्या पूछा है, रामसर स्थल के बारे में। ये रामसर क्या दोस्तों, तो रामसर याद रखेगा ईरान में एक स्थान का नाम है। पहली बार दोस्तों इसी रामसर में एक कन्वेंशन हुआ था, ठीक है, आर्द्र भूमि से संबंधित एक कन्वेंशन हुआ था। ये कन्वेंशन कब हुआ था दोस्तों, 1971, 1971-72 के दौरान लिखेगा, ठीक है, याद रखेगा ये कन्वेंशन हुआ था इस दौरान, ठीक है, तो एकदम इसको इस तरह से याद रखेगा। इसके बाद दोस्तों एक सवाल और आता है, यहाँ पे देखिए लिखा है भारत ने रामसर संधि पर हस्ताक्षर कब किया है, तो ये 1982 में हस्ताक्षर किया है। कब किया दोस्तों, 1 फरवरी 1982। फिर आपके माइंड में सवाल आ गया, सर आपको कैसे पता 1 फरवरी, ये 1 फरवरी को देखिए हमें नहीं पता रहता, लेकिन 1 फरवरी हमें 2 फरवरी की वजह से पता है। कब की वजह से पता है दोस्तों, 2 फरवरी, क्योंकि 2 फरवरी को क्या मनाया जाता है, आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है दोस्तों, आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन पहली बार कन्वेंशन हुआ था ईरान के रामसर में, इसलिए ऐसा कहा जाता है। वर्तमान में दोस्तों रामसर भूमियों की संख्या है कितनी, तो याद रखिएगा वर्तमान में वर्तमान में कुल 75 रामसर भूमियां हैं, जिनमें 14 रामसर स्थल कहां पर दोस्तों, अकेले तमिलनाडु में, ठीक है, इसलिए तमिलनाडु पहले स्थान पे आता है। दूसरे स्थान पे दोस्तों उत्तर प्रदेश है, जहां पे 10 रामसर स्थल है, ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। पूछ सकता सवाल ना कि सबसे ज्यादा रामसर स्थल किस राज्य में है, तो क्या बताएंगे, तमिलनाडु में है, कुल 14 रामसर स्थल। दूसरे नंबर पे उत्तर प्रदेश का नाम आता है, 10 रामसर स्थल। पूरे भारत में कुल 75 रामसर स्थल हैं वर्ष 2023 तक, याद रखेंगे, ठीक है। होकेरा आर्द्र जल आर्द्र भूमि दोस्तों कहां पर है, तो बताई दिया आपको, याद रखेंगे श्रीनगर में स्थित है, श्रीनगर जम्मू कश्मीर, ठीक है।
इसी तरह से दोस्तों शो मुरीरी कहां पर है? तो यह लद्दाख में स्थित है। लद्दाख एक अलग ही यूनियन टेरिटरी है। वुलर झील कहां स्थित है दोस्तों? यह भी श्रीनगर जम्मू कश्मीर, याद रखें, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों सवाल बन सकता है। कोशिश से करिए कि हम सवाल से सवाल कितना बना सकते हैं, जितना ज्यादा सवाल से सवाल बनाएंगे उतना ज्यादा कनेक्शन अच्छा हमारा हो पाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। अगला सवाल लिख रहा है कि बालकाश झील निम्नलिखित देशों में से किस देश में स्थित है? बालकाश झील, अच्छा बालकाश झील की एक खासियत है दोस्तों, यह एक अर्धचंद्राकार झील है। क्या दोस्तों? यह एक अर्धचंद्राकार झील है। तो सवाल यह भी आ सकता है कि बताइए कौन सी झील अर्धचंद्राकार है, तो क्या बताएंगे? बालकाश झील। कहां पर दोस्तों? यह कजाकिस्तान देश में स्थित है, ठीक है, कजाकिस्तान में स्थित है। किर्गिस्तान, रूस और तुर्कमेनिस्तान दोस्तों ये आपका गलत जवाब है। बालकाश झील कहां पर है? यह कजाकिस्तान में स्थित है, इसको आप याद रखेंगे। लिख रहा विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी? सवाल बन सकता है ना, सबसे गहरी, तो सबसे गहरी झील कौन सी है? बैकाल झील, नाम सुना ही होगा, बैकाल झील। बैकाल झील स्थित कहां पर दोस्तों? तो बैकाल झील आपके रूस में स्थित है, ठीक है। बैकाल झील कहां पर दोस्तों? रूस में स्थित है, ठीक है। जैसा कि आपने कहा सर सबसे गहरी झील है, तो इस मामले में दोस्तों आप याद रखेंगे। लिख रहा है विश्व की सबसे लंबी झील कौन सी? बहुत बढ़िया सवाल दे दिया, सबसे लंबी झील याद रखिएगा ये अफ्रीका में स्थित है। कहां पर स्थित है? अफ्रीका में। लोकेशन भी याद रखिएगा, इसका नाम है टंगानिका झील। कौन सी है दोस्तों? टंगानिका झील। और पता कितनी लंबी है? यह है दोस्तों 660 किलोमीटर की। कितनी है दोस्तों? 660 किलोमीटर लंबाई इसकी, ये आप याद रखेंगे। एक और सवाल लिखिए, विश्व की सबसे ऊंची झील कौन है, जो सबसे ज्यादा ऊंचाई पर है? तो याद रखेगा यह आपके दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप पर है, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप पर है। कहां पर दोस्तों? आपने एंडीज पर्वतमाला का नाम सुना होगा, यह उस पर स्थित है। इसका नाम क्या है दोस्तों? इसका नाम है ओजेस डेल सालाओ। क्या नाम है दोस्तों? ओजेस, ओजेस डेल, डेल क्या नाम है? ओजेस डेल सालाडो, साला, साला डो, ठीक है, सालाडो, ये आप याद रखेंगे। इसी तरह लिख दिया दोस्तों विश्व की सबसे ऊंची का व्यावसायिक रूप से नौगम्य झील, जहां नौकाएं चलती हैं, ठीक है। तो देखिए टंगानिका, टीटी नाका, दो अलग अलग झीलें हैं। जब आपसे नौका की बात करेगा, नौगम्य झील की बात करेगा, तब आप क्या बताएंगे? टीटी नाका बताएंगे। क्या बताएंगे दोस्तों? टीटी नाका या टीटी काका, ठीक है, टीटी नाका या टीटी काका लिखिए, नाका नहीं काका होता है, टीटी काका झील, ठीक है। टीटी काका झील कहां पर दोस्तों? तो यह पेरू और बोलिविया देश की सीमा पर है। कहां पर दोस्तों? पेरू और बोलिविया की, बोलिविया की सीमा पर स्थित है, ठीक है। एक सेकेंड, ठीक है, पेरू और बोलिविया की सीमा पर स्थित है, तो आप ये भी याद रखेंगे, ठीक है। ये सारा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप अच्छे से ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अच्छा, ये जो अर्धचंद्राकार झील है यह खारे पानी की झील है, ये भी याद रखेगा, ठीक है, मीठे पानी की नहीं। यह कैसा है दोस्तों? यह खारे पानी की झील है और बहुत तेजी से सूख भी रही है, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। सूख इसलिए रही कि इस झील में जितने नदियों का अगर पानी गिरता है, अब उन नदियों से, नदियों के जल से लोग ज्यादातर सिंचाई करने लगे हैं, इसलिए पानी कम गिरता है झील में, इसलिए झील सूखती हुई जा रही है, ठीक है। मेंस परीक्षा 2017 में पूछा गया अगला सवाल जो दो है, ये आपके जनसंख्या एवं नगरीकरण से पूछा गया सवाल है। ये एक ऐसा टॉपिक है ना कि आप हमेशा परीक्षा में लास्ट में इसको पढ़ते हैं, लास्ट में पढ़ने की वजह से भूल जाता है। तो दोस्तों आप पहले ये देखिए कि कौन-कौन से सवाल आपसे परीक्षा में पूछे हैं, उस पर ध्यान दीजिए। लिख रहा किस देश में जनसंख्या घनत्व सबसे कम है, ठीक है। अभी पिछले वाले क्लास में दोस्तों आपसे चार चीजें पूछा गया था कि उस यूनियन टेरिटरी का नाम बताओ जहां पर जनसंख्या घनत्व सबसे कम है, जहां सबसे ज्यादा है। तो आपने पढ़ा सबसे कम कहां पे है, आपने पढ़ा अंडमान निकोबार में क्या है, सबसे कम जनसंख्या घनत्व है। सबसे ज्यादा कहां पर जनसंख्या घनत्व है, यूनियन टेरिटरी की बात करेगा तो दिल्ली की बात किया। उसके बाद दोस्तों लगे हाथ आपने राज्य भी पढ़ा था कि सबसे कम राज्य में कहां पर है, तो राज्य में अरुणाचल प्रदेश है। और सबसे ज्यादा दोस्तों राज्य में कहां पर है, तो आपने पढ़ा था बिहार में है, ठीक है, ये आपने पढ़ा था। ये तो दोस्तों आपको देश के बारे में बताया था। ये वाला जो सवाल दे दिया ये दोस्तों वर्ल्ड वाइड दे दिया कि दुनिया में सबसे कम जनसंख्या घनत्व, क्या पूछा दोस्तों, सबसे कम, क्या पूछा है, सबसे कम जनसंख्या घनत्व पूरे दुनिया में दोस्तों कहां है, सबसे कम घनत्व, घनत्व मतलब जनसंख्या घनत्व, ठीक है, जनसंख्या घनत्व ये दोस्तों पूरे दुनिया में कहां है, तो नंबर एक पर याद रखेगा ग्रीनलैंड। क्या याद रखेंगे दोस्तों, ग्रीनलैंड, नाम है दोस्तों इसका ग्रीनलैंड, ठीक है, याद रखेंगे ग्रीनलैंड दोस्तों। वैसे तो ये कनाडा के पास में है, पूरी तरह से बर्फ से ढका हुआ, 90% हिस्से पे क्या दोस्तों सिर्फ बर्फ है, इसीलिए लोग रहते नहीं हैं। 10% में थोड़ी बहुत जनता भी रहती है, ठीक है, तो बहुत कम है, इसलिए यहाँ जनसंख्या घनत्व तो क्या हो गया, सबसे कम हो गया। लेकिन यहाँ वो ऑप्शन में दिया नहीं है, इसलिए बच्चे जो पढ़ते हैं यहीं तक पढ़ते हैं, यहीं पे उनका बुद्धि हो जाता है फेल। तो याद रखें जब यहाँ ऑप्शन नहीं दिया तो मंगोलिया आप करिएगा दोस्तों, मंगोलिया, मंगोलिया आप विश्वास नहीं करोगे, मंगोलिया में जो जनसंख्या है वो प्रति वर्ग किलोमीटर केवल दो लोग रहते हैं। जनसंख्या हमेशा प्रति वर्ग किलोमीटर में लिखा जाता है, तो कितने लोग रहते हैं, सिर्फ और सिर्फ दो लोग रहते हैं। वही लिख रहा है दोस्तों, विश्व का न्यूनतम जनसंख्या वाला देश कौन सा है, तो यहाँ क्या बताएंगे दोस्तों, यहाँ बताएगा ग्रीनलैंड। सबसे कम जनसंख्या कहाँ रहती है, ग्रीनलैंड। और ये ग्रीनलैंड किसके कब्जे में दोस्तों, तो डेनमार्क के। कितना है पूछ दे तब याद रखेगा पॉइंट जीरो वन फोर है, ठीक है। सऊदी अरब का जो जनसंख्या घनत्व है तो थोड़ा बहुत ठीक ठाक है दोस्तों। सऊदी अरब का जनसंख्या घनत्व सोलह प्रति वर्ग किलोमीटर है, प्रति प्रति का तो सैंपल मैंने बना दिया, इसलिए ऐसे करके सीधा वर्ग किलोमीटर लिख लो, ठीक है, वर्ग किलोमीटर ये कर लो, फिर इसके बाद क्या लिख लो, वर्ग किलोमीटर, ठीक है। ये 16 वर्ग किलोमीटर यहां पर है, ठीक है। इराक में तो और अफगानिस्तान इराक दे दिया, ठीक है। अफगानिस्तान का जो दोस्तों और भी ज्यादा है, अफगानिस्तान का सत्तावन है, कितना दोस्तों, सत्तावन प्रति वर्ग किलोमीटर, ठीक है, सत्तावन प्रति वर्ग किलोमीटर। इसी तरह से इराक का दोस्तों 89 प्रति प्रति वर्ग किलोमीटर है, ठीक है, 89 प्रति वर्ग किलोमीटर, ये तो और भी ज्यादा हो गया, ठीक है। एक सवाल दोस्तों यहाँ पे और पूछ सकता है आपसे कि मुझे बता दीजिए भारत का कितना है, ठीक है, भारत का कितना है, ठीक है, तो भारत का पूछ सकता है या फिर आपसे अलग से क्या पूछ सकता है, उत्तर प्रदेश का पूछ सकता है, यही दो पूछ सकता है ना। तो जब कभी आपसे भारत का पूछे, भारत का भाई क्षेत्रफल बहुत बड़ा है, बत्तीस लाख वर्ग किलोमीटर है, तो भारत का कितना जनसंख्या घनत्व दोस्तों याद रखेगा, भारत का मात्र तीन सौ बयासी है, मैंने कई बार आपको बताया तीन सौ बयासी है। उसी तरह से उत्तर प्रदेश का कितना है, याद रखेंगे आठ सौ उनतीस है, ठीक है। इसका आगे प्रति वर्ग किलोमीटर जरूर लगा दीजिएगा, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। तो ये जनसंख्या नगरीकरण से सवाल हो गया। अगला सवाल दोस्तों संविधान से, भारतीय राज व्यवस्था से संबंधित सवाल क्या पूछा है देखिए, मेंस 2021 में पूछा गया सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग के नियुक्ति से संबंधित है। वित्त आयोग का नियुक्ति के बारे में कहां बताया गया दोस्तों, अनुच्छेद 280 में बताया गया। वर्तमान में की बात करें दोस्तों तो पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है, पंद्रहवां वित्त आयोग अभी जो है दोस्तों चल रहा है, ठीक है, पंद्रहवां वित्त आयोग, ठीक है, वित्त आयोग ये अभी चल रहा है, ठीक है। तो पंद्रहवें वित्त आयोग में दोस्तों वर्ष 2021 से लेकर 2025 तक के लिए गठित किया गया था और जो इसके अध्यक्ष हैं वर्तमान में वो पता कौन है, वो है दोस्तों एन के सिंह। कौन है दोस्तों, एन के सिंह। पूरा नाम याद रखेगा, इनका नाम है नंद किशोर सिंह। क्या नाम है, नंद किशोर सिंह, ठीक है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। ये भी पूछता है दोस्तों कि वित्त आयोग किस प्रकार का आयोग है, तो याद रखेगा वित्त आयोग की चर्चा संविधान में हुई है, इसीलिए कैसा आयोग है, यह एक संवैधानिक आयोग है, ठीक है, संवैधानिक निकाय है या संवैधानिक आयोग है, ये सवाल भी याद रखेगा, परीक्षा में आता है सवाल, ठीक है। अब देखिए सवाल से सवाल कैसे बन रहा है, लिख रहा वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशों को प्रत्येक सदन के पटल पर कौन रखवाता है, ठीक है। तो देखिए नियुक्ति कौन किया दोस्तों, राष्ट्रपति किया है, ठीक है, राष्ट्रपति जी के द्वारा, इसलिए राष्ट्रपति जी के द्वारा ही इसके प्रत्येक कार्यों की देखभाल की जाती है और उसको सदन में भी रखवाया जाता है, ठीक है। भारत के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों, तो उनका नाम था केसी नियोगी। क्या नाम था दोस्तों, के सी के सी नियोगी नाम था। अगला सवाल, केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय विवादों के निपटारे हेतु प्रमुख एजेंसी कौन सी है दोस्तों, तो जो एजेंसी है वो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट, एससी लिख दे रहा हूं दोस्तों, मान लीजिएगा, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट लिख भी दूं, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट। एक सवाल दोस्तों छिपा हुआ सवाल है, जरा आप याद रखिएगा, सोलहवां वित्त आयोग, ठीक है, अभी सोलहवें वित्त आयोग का गठन नहीं हुआ है, लेकिन दोस्तों चर्चा में एक नाम है, हो सकता है वही नाम दोस्तों क्या हो सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष बन जाए। उनका नाम है दोस्तों एल सी गोयल। क्या नाम है दोस्तों, एल सी गोयल, ठीक है, इनका नाम दोस्तों चर्चा में चल रहा है, ठीक है, मे बी ये बन जाए, इसलिए आप देखते रहिएगा अभी क्या होता है, अनाउंसमेंट अभी नहीं हुआ है, ठीक है, पहले आपको डेटा दे दिया जा रहा है, तो इसके बारे में भी आप याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ा जाए दोस्तों, तो ये सारे सवाल तो दोस्तों संविधान से पूछे गए सवाल है, इसी तरह से भौतिक विज्ञान से पूछा गया सवाल है, ठीक है, मेंस परीक्षा 2021 का सवाल है, लिख रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, जो सही नहीं है उसकी पहचान करिए। लिख रहा है मनुष्य का कान 1000 हर्ट्ज पर सबसे ज्यादा सुग्राही होता है। सुग्राही मतलब जो ध्वनि कानों को सुनने में अच्छी लगे, सुग्राही, ठीक है, सुग्राही, आसानी से कान ग्रहण कर ले। क्या यह कथन सत्य है? बिल्कुल सत्य है। दूसरा लिख रहा है मनुष्य की आंख लाल रंग के लिए सबसे अधिक सुग्राही होता है, तो लाल रंग नहीं दोस्तों, मनुष्य की आंख के लिए हरा रंग सुग्राही होता है। कौन सा रंग? हरा रंग सुग्राही होता है। इस वजह से यही ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया, तो यही सवाल सही हो जाएगा। सुनने की दृढ़ता एक बटा दस सेकंड, मतलब कोई भी ध्वनि आपके कान में आती तो एक बटा दस सेकंड तक कान में रहती है। इसी तरह से कोई भी छवि हमारे रेटिना पर पड़ती है, रेटिना पर पड़ती है तो उस समय दोस्तों कितने समय तक रहती है, एक बटा सोलह सेकंड तक वो हमारे रेटिना पर बनी रहती है और छवि बनी रहती है। तो ये भी याद रखेगा, बाकी के कथन सही है। यहां क्या लिख रहा है, मनुष्य की आंख के लिए सबसे सुग्राही रंग कौन सा है, अब नहीं भूलेंगे ना, याद रखेगा हरा रंग सुग्राही है, ठीक है। अगला लिख रहा है मनुष्य के कान के लिए सबसे सुग्राही ध्वनि कितनी होती है, तो याद रखेंगे एक हजार हर्ट्ज होती है, ठीक है। इसी तरह मनुष्य के लिए मानक ध्वनि का स्तर कितना है, तो जो मानक ध्वनि स्तर है वो 35 डीबी माना गया, ठीक है, डीबी मतलब डेसिबल, ठीक है, 35 डीबी माना गया। उसी तरह से ध्वनि का प्रभाव मानव के कान में कब तक बना रहता है, तो याद रखेगा एक बटा दस सेकंड तक बना रहता है। अगर यहीं दृष्टि की बात करता, दृष्टि की बात करता तो दोस्तों एक बटा सोलह सेकंड तक रहता है। दोनों चीजें आप याद रखेगा। जनरली लोग कान वाना पढ़ते हैं लेकिन ये नहीं पढ़ते, ठीक है, ये भी याद रखेगा। कि, किसी कंटेंट को दोस्तों आंख से कितनी दूरी के लिए आइडल माना गया है, वो होता है 25 सेंटीमीटर। कितना होता है दोस्तों, 25 सेंटीमीटर वो आइडल माना गया है, तो इसको भी याद रखेगा। ये आपके भौतिक या रसायन से संबंधित सवाल हो गए, ठीक है। इसी तरह से जीव विज्ञान का एक अलग सवाल देखिए, ठीक है, ये मेंस परीक्षा 2021 का सवाल है। लिख रहा हल्दी भूमिगत तने का उदाहरण है जिसे कहते हैं। ये अपने आप में डिफिकल्ट सवाल कर दिया। अगर ये पूछता कि भूमिगत तने का उदाहरण है तो बड़े आसानी से आप बता देते कि भाई भूमिगत तने में तो बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे जैसे भूमिगत तने में हल्दी आती है, जैसे भूमिगत तने में सलजम आता है, सलजम आता है, जैसे भूमिगत तने में चुकंदर भी आता है, जैसे भूमिगत तने में अदरक भी आती है, जैसे भूमिगत तने में आलू भी आता है। तो ये भूमिगत तने के कई सारे उदाहरण आपके दिमाग में हैं, वो आप बता देते, लेकिन एग्जामिनर जानता था ये काम नहीं करना है, ठीक है, इसीलिए उसने क्या कर दिया, यहाँ पे एक नया ऑप्शन दे दिया, तो राइजोम याद रखिएगा। क्या याद रखेंगे, राइजोम। आइए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा है बड़े भूमिगत तने, बड़े भूमिगत तने जो सुप्तावस्था के दौरान पौधे के लिए भोजन का भंडारण करते हैं उसे क्या कहते हैं दोस्तों, उसे कहते हैं कार्म। क्या कहते हैं, कार्म। बच्चा परेशान, सर ये कार्म क्या होता है, ठीक है, कार्म क्या होता है, छोड़ो कार्म की बात यार, कार्म को घनकंद कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, घनकंद। ये जो तने होते हैं दोस्तों, तने कई प्रकार के होते हैं, ठीक है, उन तनों के प्रकार में क्या होता है दोस्तों, ये घनकंद होता है, ठीक है। तो याद रखेंगे यहां पर क्या होता है, कुछ अलग से नहीं है, ये घनकंद है। सर उस प्रकार से ट्यूबर क्या होता है, ट्यूबर को स्तंभ कंद कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, ट्यूबर किसका उदाहरण है, स्तंभ कंद का उदाहरण है, ठीक है। लिख रहा कार्म का उदाहरण कौन सा है, घनकंद का उदाहरण दोस्तों कौन सा माना जाता है, तो इसका नाम थोड़ा डिफिकल्ट है, याद रखेंगे, जैसे फ्रीसिया हो गया, ठीक है, आपने नहीं सुना होगा, फ्रीसिया को माना जाता है। जैसे क्रोकोस्मिया हो गया, क्रोको क्रोकोस्मिया, ठीक है। तो ये सारी चीजें दोस्तों किसके उदाहरण हैं? ये कार्म या घनकंद के उदाहरण हैं। कर ऐसे भूमिगत तने जिनके मध्य कली के चारों ओर मांसल और सल्क जैसी परतें पाई जाती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें सल्क से बना लीजिए बल्ब। क्या बना दीजिए? बल्ब, ठीक है। सल्क से क्या बन जाएगा दोस्तों? बल्ब बन जाएगा। बल्ब को क्या कहते हैं? बल्ब को ही सल्क कहते हैं, बल्क वो ही सल्क कहते हैं। सल्क माने क्या होता है? सल्क माने छिलका होता है। क्या होता है दोस्तों? सल्क यानी छिलका। ऐसी चीजें जिसमें छिलका पाई जाती है, जैसे एग्जांपल ले लीजिए दोस्तों, जैसे छिलका वाले में क्या, जैसे प्याज व्याज होता है ना, वो सब इसके एग्जांपल में आ जाएंगे। तो इस तरह से आप इसे भी याद रखेंगे। एक जो लास्ट में दे रहा दोस्तों राइजोम, राइजोम का भी सर कोई हिंदी में नाम होता होगा तो राइजोम को दोस्तों प्रकंद कहते हैं। जिस तरह से ये घनकंद था उसी तरह से प्रकंद हो जाता है। तो तने के मुख्यतः चार प्रकार होते हैं, एक प्रकंद होता है, एक घनकंद होता है, एक स्तंभ कंद होता है और एक क्या होता है, सल्क होता है, ठीक है। तो ये सारी बातें आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ध्यान दीजिएगा, STUDY91 के प्लेटफॉर्म से हम लोगों ने RO ARO परीक्षा को ध्यान में रखते हुए ये दो किताब तैयार किया है। एक तो हिंदी की किताब है और एक जीएस की किताब है, संपूर्ण हिंदी और संपूर्ण जीएस। ले लीजिए दोस्तों, यही आपसे निवेदन है, ले लेंगे तो फायदा आपका होगा। वैसे किताब तो बड़ी अच्छी सेल चल रही है, बहुत बढ़िया चल रहा है, ठीक है, और ऑर्डर भी आ रहे हैं, इतने तेजी से आ रहे हैं कि जितने प्रिंट हैं दोस्तों फिर से खत्म होने वाले हैं। ये मेरे ऑफिस से फिर जाने वाला है, ठीक है। तो ये आप ध्यान दीजिए, ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है दोस्तों, इस पर डायरेक्ट आप ऑर्डर लगा सकते हैं। जैसे बहुत सारे बच्चे परेशान हैं सर, नहीं ले पा रहे हैं, नहीं खरीद पा रहे हैं, कैसे करें? आप इस नंबर पे आप हाई लिख के बताइए कि आप क्या लेना चाहते हैं, आपको सारा सपोर्ट दिया जाएगा, ठीक है। या तो फिर आप हमारे वेबसाइट पे आ जाइए, एप्लीकेशन पर आ जाइए। बहुत सारे बच्चों की शिकायत रहती है सर फोन नहीं उठता। नहीं, एक बात मैं बताना चाहूंगा, आप टाइम में मत फोन करिए, हमेशा ऑफिस टाइम में कॉल करिए, ठीक है, तो आपको पूरा सपोर्ट मिलेगा। पर रात को 12 बजे, 11 बजे, 10 बजे, 9 बजे करेंगे तो कैसे कॉल सपोर्ट मिलेगा, ठीक है। ऑफिस टाइमिंग आप भी जानते हैं अच्छे से, 10 टू 6 होता है, 10 टू 7 कॉल करिए, तब तक आपको सपोर्ट दिया जाएगा, ठीक है। तो हमारा हेल्पलाइन नंबर है, आपको रात को अगर मैसेज डालना तो यहाँ मैसेज डालिए, ठीक है, ताकि हमारी टीम आपसे कनेक्ट हो पाए और चीजें आपको अच्छे ढंग से समझा पाए, बता पाए कि कैसे आप हमारी किताबों को ले सकते हैं, ठीक है। देखिए Pre 2021 का सवाल है और इकोनॉमिक्स से पूछा गया सवाल है। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? जो सही सुमेलित नहीं है दोस्तों उसके बारे में बताना है। लिख रहा महिला समृद्धि योजना उन्नीस सौ तिरानवे नहीं पता, महिला स्वशक्ति योजना अट्ठानवे नहीं पता, महिला साम्राज्य साम्राज्य योजना हाँ उन्नीस सौ नवासी नहीं पता, राष्ट्रीय पोषाहार मिशन नहीं पता। सर जब पता ही नहीं तो हम हल क्या करें, ठीक है, आपकी बात भी सही है। आइए नहीं पता तो हम पता कर देते हैं। पहली बात तो याद रखें दोस्तों, राष्ट्रीय पोषाहार मिशन योजना है जो 2003 लिखा है ये बिल्कुल गलत लिखा है। ये अभी मोदी जी जब दोबारा इनकी सत्ता बनी उसके बाद स्टार्ट हुआ, वर्ष 2018 में ये वाली योजना स्टार्ट हुई, इस वजह से गड़बड़ है। इसके बाद दोस्तों महिला स्वशक्ति योजना, स्वशक्ति योजना दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठानवे याद रखेगा, ठीक है, अट्ठानवे अट्ठानवे में दोस्तों निन्यानवे में कारगिल याद रखे, उसी से दोस्तों अट्ठानवे भी जोड़ लीजिए, ठीक है। अटल बिहारी वाजपेयी का शासन ऐसे कनेक्ट करके आप याद रख सकते हैं। समृद्धि की बात करेंगे दोस्तों तो उन्नीस सौ तिरानवे में याद रखेगा, और महिला साम्राज्य की बात करेंगे तो उन्नीस सौ नवासी याद रखिएगा, सब सही था, केवल राष्ट्रीय पोषाहार मिशन जो आया था वो 2018 में आया था, 2003 में नहीं आया था, ठीक है। इस पॉइंट को आप याद रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सही क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि पूछा था कि क्या सही नहीं है, तो डी वाला दोस्तों सही नहीं है। लिख रहा मोनोक्लाइमेक्स, प्री परीक्षा 2021 में पूछा गया सवाल है और इन्वायरमेंट से पूछा गया सवाल है, ठीक है, पर्यावरण से डिफिकल्ट सवाल क्या दिया है, लिख रहा मोनोक्लाइमेक्स जिसे एकल चरम का का सिद्धांत कहा जाता है, ये किसने प्रतिपादित किया था, तो ये प्रतिपादित किया था दोस्तों एफ ई क्लेमेंट्स ने, ठीक है। वैसे जो मोनोक्लाइमेक्स है दोस्तों, देखिए बात को समझिए, मोनो का मतलब क्या होता है दोस्तों, मोनो का मतलब दोस्तों एक होता है। मोनो किसे कहते हैं दोस्तों, मोनो का तात्पर्य किससे होता है, एक से। और क्लाइमेट का मतलब क्या होता है, क्लाइमेट कहा जाता है जलवायु को। किसे कहा जाता है, जलवायु को। यानी दोस्तों यहां पे जो कॉन्सेप्ट है वो ये बताया गया कि जो एक ही जलवायु के पक्षधर थे, जो एक ही जलवायु के पक्षधर थे उसे क्या कहा जाता है, मोनोक्लाइमेट कहा जाता है, या इसी को जलवायु चरमोत्कर्ष का सिद्धांत कहते हैं। इसी को क्या कहा जाता है, जलवायु जलवायु चरमोत्कर्ष चरमोत्कर्ष का सिद्धांत कहा जाता है, चरमोत्कर्ष का सिद्धांत, ठीक है। तो आप इस पॉइंट को भी याद रख लेंगे, ठीक है। चलिए अब आगे देखिए दोस्तों, अगला पॉइंट क्या लिख रहा है, लिख रहा है इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था। बहुत अच्छा सवाल है और बार बार ये भी परीक्षा में आता है। इनका नाम था दोस्तों अर्नेस्ट हैकल। क्या नाम था दोस्तों, अर्नेस्ट हैकल नाम था, जिन्होंने सबसे पहले इकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया, ठीक है। तो इसको याद रखेंगे, इसको पारिस्थितिकी बोलते हैं। जबकि अगर इसके इसी शब्द में लगा दे तंत्र, यानी पारिस्थितिकी तंत्र शब्द दे दे, तब आप बताएगा दोस्तों एजी टांसले। यहां बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, ठीक है। एजी टांसले का नाम कब लेंगे दोस्तों, तब लीजिएगा जब यहां पे तंत्र लगाओ, टी से तंत्र टी से टांसले, तभी लगाएगा। जब खाली इकोलॉजी पूछेगा तब अर्नेस्ट हैकल करिएगा। ऊर्जा के 10% का नियम किसने दिया था, यह भी अच्छा सवाल है। इनका नाम था लिंडेमान। क्या नाम था दोस्तों, लिंडेमान। ये एक स्टेप ऊपर का सवाल है जो आप पूछते हैं ना कि सर मान लीजिए कोई ऐसा सवाल दे दीजिए किताब में जल्दी न मिलता हो, तब हम क्या करेंगे, तब आप इस तरह के सवाल पढ़िएगा। ऊर्जा के दस प्रतिशत का नियम किसने दिया था, ये लिंडेमान ने दिया था, ठीक है। धीरे धीरे इसी तरह जब आप जुड़े रहेंगे ना, तो हम लोग तो हर चैप्टर से डेली क्वेश्चन की चर्चा कर रहे हैं। दस पंद्रह बीस दिन बाद देखिए फिर लगेगा यार बस सब कुछ रिपीट हो रहा है, ठीक है, रिपीट होते जा रहा है, तब आपको लगेगा कि मजा आ रहा है पढ़ने में। प्री परीक्षा 2021 का सवाल देखिए, ये दोस्तों कृषि से पूछा गया सवाल है। लिख रहा है कौन सा कथन सही नहीं है, उसकी पहचान करिए। लिख रहा है गेरुई गेहूं में पाया जाने वाला रोग है, बिल्कुल सही है। अगैती झुलसा आलू में पाया जाने वाला रोग है, ये भी सही है। झूठकंड जौ में पाया जाने वाला रोग है, नहीं दोस्तों झूठकंड जौ में नहीं पाया जाता है, गलत लिखा है, ठीक है। इसी वजह से आपने इस कथन का चुनाव कर लिया। बाकी खैरा जो है धान में पाया जाने वाला है। बात आ जाता है दोस्तों कि झूठकंड जो रोग है, पहली बात ये फफूंद से फैलता है, और ये कहां फैलता है दोस्तों, तो ये धान में फैलने वाला रोग है। किसमें दोस्तों, ये धान में फैलने वाला रोग है। और जो जौ में फैलने वाले रोग की बात हो रही थी, इसको जोड़ा जा रहा था, तो जौ में नहीं लगता। जौ में क्या लगता है दोस्तों, जौ में पीला रतुआ नामक रोग होता है, उसकी वजह से जौ की पत्तियां क्या हो जाती हैं, पीली पड़ने लगती हैं, खराब होने लगती हैं। तो पीला रतुआ पूछेगा तब आप जौ बताइएगा। बाकी गेहूं में पाया जाने वाला कौन सा दोस्तों, तो गेहूं में दोस्तों गेरुई पाया जाता है, ठीक है।
अगैती झुलसा दोस्तों कहाँ पाया जाता है? ये आलू में पाया जाता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट तो दोस्तों खैरा था। खैरा कहाँ पाया जाता है दोस्तों? तो खैरा भी धान में पाया जाता है। तो यहाँ खैरा और झूठकंड ये दोनों दोस्तों धान में पाया जाने वाला क्या है, एक प्रकार का रोग है। एग्रीकल्चर से दोस्तों ऐसे ही रोग वाले सवाल भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ते चलिए ताकि एक एक चीजें आपको याद हो जाए, ठीक है। अगला चैप्टर देखिए, अगला चैप्टर किस कौन सा है? विज्ञान प्रौद्योगिकी। और ये प्री परीक्षा 2021 का सवाल दे रहा है कि महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति निम्न में से किसके किस यंत्र से जाना जाता है? तो दोस्तों इस यंत्र का नाम है सोनार। क्या नाम दोस्तों? सोनार। सोनार का परीक्षा में दोस्तों फुल फॉर्म भी पूछ लेता है। क्या पूछ लेता है? Full form. तो यस माने हो जाता है साउंड, यस माने क्या हो जाता है दोस्तों? यस ओ मतलब साउंड हो गया। यन माने हो जाता है दोस्तों नेविगेशन, साउंड नेविगेशन। ए माने हो जाता है दोस्तों एंड, क्या हो जाता है? ए माने एंड हो जाता है। और आर माने क्या हो जाता है दोस्तों? तो आर कहा जाता है रेंजिंग को। तो साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग ये इसका फुल फॉर्म होता है। और समुद्र के अंदर खोई हुई चीजों को ढूंढने में इसका प्रयोग किया जाता है। एक सवाल और आता है, समुद्र की गहराई किससे मापते हैं? ठीक है, समुद्र समुद्र की गहराई मापने वाला यंत्र दोस्तों कौन सा है? तो उस यंत्र का नाम क्या है? मैंने पिछली क्लास में पढ़ाया था, उसका नाम है फैदोमीटर। क्या नाम दोस्तों? फैदोमीटर। तो इसे भी आप याद रखेंगे। इस सवाल से क्या क्या बन सकता है ये देखिए, लिख रहा है ऐसा उपकरण जो धारा को और विभवांतर को दोनों को मापन करता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं गैल्वेनोमीटर। क्या कहते हैं दोस्तों? गैल्वेनोमीटर। बहुत सारे बच्चे को नहीं पता है, लोग ये जानते हैं कि विभवांतर को मापता है लेकिन ये नहीं पता कि धारा को भी मापता है, ठीक है। वैसे अगर खाली धारा को पूछता तो हम क्या बताते थे दोस्तों? आमीटर कर सकते थे, ठीक है। आगे देखिए, ध्वनि की तीव्रता को कैसे मापते हैं? तो इसको मापते हैं ऑडियोमीटर द्वारा। किसके मापते हैं दोस्तों? ऑडियोमीटर द्वारा ध्वनि की तीव्रता को। नाविक को उसकी यात्रा दिशा का ज्ञान करने के लिए कौन सा उपयोगी यंत्र है? तो एक तो दोस्तों हम कंपास पढ़ते हैं, लेकिन कंपास बहुत पुराना जवाब हो गया। अब यहां पर जो नया है दोस्तों उसको याद रखेगा, उसको सेक्सटेंट कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? उसको सेक्सटेंट कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? उसको सेक्सटेंट कहते हैं। आधा क भी रहेगा यहाँ, आधा स भी रहेगा, ठीक है। सेक्सटेंट कहते हैं, याद रखेंगे। ये जो ये जो आपको दिख रहा है दोस्तों ये सेक्सटेंट है, ठीक है। ये इस तरह का एक उपकरण होता है, इसी को सेक्सटेंट कहते हैं। इसमें दिशा दिखता है, एक एक डिग्री का ज्ञान होता है कि हमारी नाव जो है कितने डिग्री पे चल रही, किस दिशा में जाना है तो कितना डिग्री घूमना पड़ेगा। ये सारी चीजें के लिए दोस्तों कैप्टन जो है इस तरह के यंत्र का इस्तेमाल करता है। कंपास बहुत पुराना हो गया, कंपास का सबसे लेटेस्ट वर्जन है, यह भी याद रखेंगे, ठीक है। आइए यूपी स्पेशल का सवाल देखिए, मेंस परीक्षा 2021 में पूछा गया सवाल है कि उत्तर प्रदेश कृषि विविधीकरण योजना जिसे यूपी डास्प के नाम से जाना जाता है, ये किसके द्वारा प्रायोजित है दोस्तों? क्या उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा? ज्यादातर बच्चे ही उत्तर करेंगे, केंद्र सरकार के द्वारा नहीं, याद रखेगा यह विश्व बैंक द्वारा प्रायोजित योजना है, ठीक है, इसको याद रखेंगे यूपी डास्प, ठीक है। जो यूपी डास्प योजना है दोस्तों, जो यूपी डास्प जो योजना है, ये योजना कहां पे चलती दोस्तों? तो ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लिए बनाई गई योजना है। कहां के लिए दोस्तों? इस योजना को पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लिए बनाया गया था, वहां के किसानों को अवेयर करने के लिए तैयार किया गया था और इसे वहां पर कुल एक विकास खंडों में लागू भी किया गया है। कितने विकास खंड? 117 विकास खंडों में। लिख रहा है यूपी डास्प को किस जिले में लागू किया गया, किस जिले में छोड़िए किस प्रदेश में लागू किया गया, ऐसे तो बहुत सारे हैं। शुरुआत करेंगे दोस्तों तो बदायूं से लागू किया गया था, ठीक है। अभी हाल ही में बागपत वगैरह में भी आया। इसकी शुरुआत दोस्तों कब हुई थी, एक ये भी सवाल आता है, ठीक है। बहुत मेहनत से मैंने इसका आंसर ढूंढा है। 1999 से सन 2002 के बीच में दोस्तों इसकी शुरुआत अलग अलग स्थानों पर की गई, ठीक है। हाल ही में किस राज्य ने कृषि विविधीकरण योजना के तहत आदिवासी किसानों को उर्वरक बीज सहायता दिया है, ठीक है। इसी योजना के तहत यूपी डास्प के अंतर्गत आदिवासी किसानों को क्या दिया गया, उर्वरक बीज सहायता दिया गया। ये दोस्तों कहां की योजना है, ये गुजरात की योजना है, ठीक है। तो जिस तरह से यूपी डास्प है इसी तरह से अलग अलग राज्यों में अलग अलग योजनाएं चलती हैं। जैसे यूपी डास्प है गुजरात डास्प भी अलग अलग इस तरह से है। तो वहां पर दोस्तों आदिवासी लोगों को उर्वरक और बीज सहायता दिया गया, ये गुजरात ने किया है, तो इसको भी याद रखेंगे, ठीक है। अगला सवाल जो आपको मिल रहा है ये विविध वाले चैप्टर से मिल रहा है, ठीक है। विविध से एक सवाल आ रहा है दोस्तों, प्री परीक्षा 2021 में पूछा गया सवाल है कि अंतरराष्ट्रीय आलू का मुख्यालय कहां पर है। पहले बात सुनिए, ठीक है। यहां पे दोस्तों अगर सवाल लिखे केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहां पर है, क्या लिखे, केंद्रीय आलू, ज्यादातर बच्चे ही जानते हैं, केंद्रीय आलू अनुसंधान अनुसंधान संस्थान ज्यादातर बच्चे ही जानते हैं, रट के जो बैठे हैं। तो ये कहां पर दोस्तों, ये आपके शिमला में स्थित है। कहां पर स्थित है, शिमला में स्थित है, ये आप याद रखेंगे। लेकिन आज का सवाल अंतरराष्ट्रीय आलू अनुसंधान है। सर हमने तो आज तक अंतरराष्ट्रीय में खाली चावल पढ़ा था, ठीक है। अंतरराष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहां पर है, मनीला, फिलीपींस की राजधानी मनीला में। ये तो सर आलू वाला नया सवाल दे दिया, नया दे दिया तो याद रखो पेरू की राजधानी लीमा में दोस्तों इसका मुख्यालय है, ठीक है, पेरू लीमा, ठीक है, याद रखिएगा। आज हमने पढ़ा दोस्तों पेरू और लीमा के बारे में, भूल गए। पेरू और बोलिविया की सीमा पर दोस्तों क्या स्थित था, कौन सी कौन सी झील थी बताइए, कौन सी झील थी जो आपने पढ़ा कहां पर, पेरू और बोलिविया की सीमा पर, ठीक है, याद करके बताइए। बाकी शिमला तब आप करेंगे जब क्या पूछ देता आपसे, आलू अनुसंधान, केंद्रीय आलू अनुसंधान पूछता, बाकी सब दोस्तों गलत ऑप्शन है, ठीक है। तो राष्ट्रीय पूछेगा तो क्या जवाब देंगे, राष्ट्रीय पूछेगा तो हम राष्ट्रीय या केंद्रीय एक ही बात हो गया, तब आप बताएंगे शिमला। उत्तर प्रदेश में दोस्तों केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहां पर है, तो याद रखिएगा मोदी नगर में। मोदी नगर कहां पड़ता है दोस्तों, मोदी नगर मेरठ में, सच बता रहा हूं, मजाक नहीं, ठीक है। देश में सर्वाधिक आलू उत्पादक राज्य कौन सा, सबसे ज्यादा आलू का उत्पादन कौन करता है, तो 40% आलू उत्पादन खाली कौन करता है दोस्तों, अकेले उत्तर प्रदेश करता है। उत्तर प्रदेश का पहला आलू उत्कृष्टता केंद्र दोस्तों कहां पर बन रहा है, तो दोस्तों ये बन रहा है हापुड़ में। कहां पर बन रहा है, ये बन रहा है हापुड़ में। हापुड़ में कहां पर बन रहा है दोस्तों, तो वहां पर एक स्थान है बाबूगंज। कौन सा स्थान दोस्तों, हापुड़ में एक जगह है बाबूगंज है या बाबूगढ़, ठीक है, बाबूगढ़ है शायद, ठीक है, चेक कर लीजिएगा एक बार, बाबूगढ़, ठीक है। तो बाबूगढ़ हापुड़ में है, हापुड़ याद रखिए ज्यादा सही है, ठीक है। जैसे हम मेरठ याद रखिए, मोदी नगर याद होता है तो ठीक है, नहीं तो मेरठ याद कर लीजिए। उसी तरह हापुड़ में क्या बन रहा है, आलू उत्कृष्टता केंद्र बनाया जा रहा है, तो इसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। इसी तरह आज का ये सेशन समाप्त होता है, ठीक है। देखिए क्लास रेगुलर देखिए, ये आपसे कहना चाहूंगा, रेगुलर देखेंगे तो उसका मजा अलग रहेगा।
धीरे धीरे आप उन सवालों को देख पाएंगे जो हूबहू आपके परीक्षा में पूछा जाता है। उसके बाद जब कभी हम मॉडल टेस्ट पेपर पे बात करेंगे ना, तो आपकी तैयारी और जबरदस्त हो पाएगी। पहले ये तो देख लीजिए कि सच में हमारे परीक्षा में क्या पूछा जाता है। ऐसे विषय जो पूरी तरह से पढ़ा दिए गए हैं या उन्हीं के दोस्तों हैंड एंड नोट्स हैं, इन्हें आप हमारे वेबसाइट से ले सकते हैं, तो खुद से प्रिंट कराना पड़ेगा, ध्यान दीजिएगा, यह ई बुक है। और अगर आप किताबें ऑर्डर करते हैं तो किताब पैक होकर आपके घर जाती है, आपको ट्रैकिंग आईडी मिलता है, कहीं घबराइए मत। बहुत सारे बच्चे हैं जो जिद पे आ गए, नहीं सर मुझे कैश ऑन डिलीवरी लेना है, 10 20 30 रुपया ज़्यादा दे देंगे चलेगा, कैश ऑन डिलीवरी दीजिए। तो कैश ऑन डिलीवरी दोस्तों आप ले लीजिए मीशो से, बेहतरीन साइट है दोस्तों, शानदार परफॉर्मेंस है, किताबें जल्दी पहुंचती हैं, किताबें टूट फटती नहीं है, डिस्टर्ब नहीं होता है। फ्लिपकार्ट नहीं, फ्लिपकार्ट में भी किताबें हैं, बट मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। नितिन सर देखिए विश्वास पे काम करते हैं, तो जो अच्छा होता, जो बेहतर होता, हम वही आपको सजेस्ट करते हैं, वही बताते हैं। बाकी आपकी मर्जी, फ्लिपकार्ट से है, अमेजन से है, तो आप वहां से भी ले सकते हैं। मेरा मानना है तो आप मेरी अपनी साइट से लीजिए, हमारा अपना वेबसाइट है एप्लीकेशन STUDY91, वहां से लीजिए, ठीक है। तो फिर आपको क्या दिक्कत है, हम तो और ज़्यादा फास्ट डिलीवरी करते हैं। बाकी आप अगर अलग ही जाना चाहते हैं, कैश ऑन डिलीवरी पे जाना ही चाहते हैं, तो फिर आप चले जाइए सीधे मीशो इंस्टॉल करिए, उस पर चीज़ें और भी सस्ती मिलती हैं, तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन दोस्तों ही समाप्त होता है, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much. ईमानदारी से काम कीजिएगा, अगर आपको लगे कि वाकई नितिन सर बेहतर काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं और जबरदस्त चीज पढ़ा रहे हैं जो आज तक किसी ने पढ़ाया नहीं। देखिए जब यहाँ कोई चीज स्टार्ट हो जाता है ना, तो अलग अलग लोग इसी तरह के पैटर्न को फॉलो करना शुरू करते हैं। छोड़िए, मेरे पास दिमाग में ऐसे हजारों प्लान हैं बच्चों के लिए, ठीक है, तो मैं उन सब प्लान को एग्जीक्यूट करता रहूंगा step by step, step by step, ठीक है। जिसको फॉलो करना करने दीजिए। आप आइए पढ़िए STUDY91 से, अलग से प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, यहाँ पढ़िए। जिस तरह से जीएस की क्लास चल रही, हूबहू ऐसी क्लास हिंदी की भी चल रही है, वहां टोटल हिंदी की बात करते हैं, हिंदी के ऑल चैप्टर की बात डेली करते हैं। जैसे यहाँ जीएस में सभी चैप्टर के सवाल डेली दे रहा हूं ना, उसी तरह वहां भी आपको चीजें मिलती हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा, बाकी आपकी मर्जी, जिसमें आपकी खुशी हो आप वही काम करिए, ठीक है। धन्यवाद।